Hello Everyone, Welcome to Technorohes और ये वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा कि आप कैसे जो एक YouTube का चैनल बना सकते हैं फ्री में और उसके उपर जो वो अपने वीडियो को अपलोड कर सकते हैं और उसके जरीये जो वो एक पैसे कमा सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा step-by-step tutorials बताऊँगा और बहुत सो लोग जो भी planning कर रहेगी YouTube का चैनल बनाने के लिए और उसके उपर आप जैसी की सोचते के जो advertisement आते हैं उसको लगा के कैसे पैसे कमा सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आप लोगे की जो वो help करूँग तो let's start Gmail account आप जानते होगे simple है सब के पास होता है free में बनता है तो आपको इस तरीके से Gmail account बनाना है आप यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर जैसे कि आप YouTube open करते हैं तो पहला चीज जो आपको right के दर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर दिखा देता हो कि यह जो sign-in का tab है इस तरीके से आपको यहाँ पर क्लिक करना है और जो भी आपका Gmail account आपको उससे जो वह login करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं उपर की तरफ आप जो sign-in का tab हड़ गया है और यह जो अप मेरा account बन गया है तो यह वही account है जो account मेरा Gmail का था उसी account से यूटूब के इंदर मैं जो login करते हो तो पहला step जो हमारा था Gmail account बना के YouTube में sign-in करना तो वह पहला step जो आप complete हो गया है तो उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको जो यह जो menu है राइट के अंदर आप देख सकते हैं उपर के अंदर जो एक face बना होगा छोटा आपको उसके ओपर जो क्लिक करना ह इस तरीके से और एक छोटा सा menu खुलेगा वहाँ पर आपको जो वो creator studio में click करना है जैसे आप creator studio में click करेगे तो आपके सामने एक नया page खुलेगा यह आपका जो पेज इसको dashboard बोलते है यानि कि एक menu page है आपको जो जो यह जिसका account है उसको इस तरीके से दिखाएगा तो य यह पार्ट जो यहां पर आपके videos दिखाएंगे जितने सारे videos upload है यह जो है यहां पर आपको सारे details बताएं कितने views आएं उपर की तरफ आपको बताएगा subscribers आपके कितने हैं यहां पर आपका channel का नाम है और सारे details यहां पर दे देता है और left में यह जो panes है यह सब window के चो च standing दिखा रहा है channel की standing कैसी good standing की copyright भी हमारा सही है यानि कि कोई भी चीज हमने भी आप गलत नहीं किया कोई भी चीज हमारी suspend नहीं है क्योंकि पहला account है तो पहली बार ऐसी बताएगा और important चीज यहां पर देकर रहे verify आपको YouTube चालू करना है तो उसके पहले आपको verify करना तो यहां पर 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 ऑपको यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर रहे पर कes Stage और आपको यहांपि सकते हैं augmentЗд के श्यवर के पहलों कीन्ट कृषकर पर चोटोडी म्यशना करके दमजा है क्की कि हमेशा से आपका जो number हो यहाँ पर saved हो जाएगा फिर आपको एक text message आएगा right map देख सकते इस तरीके से Google verification code बताएगा तो यह जो code आएगा हमें वो यहाँ पर डालना है next करने के बाद तो इस box के अंदर अभी मैं यह code डाल दुआ 785846 तो यह सबका जो code होता है यह सबका unique code होता है यहाँ इस तरीके से यहाँ पर में यह code डाल देता हो उसके बाद जैसे code हम डाल देते हैं हमें जो submit करके आगे पहुँच जाते हूं जैसी में submit कर देता हूं तो यहाँ पर लिखता है जी हाँ, अब आपको मैं दूसरा important step यहां पर पता है, यह दिख सकती है, monetization, तो यहां पर आपको अपने advertisement वीडियो पर लाना है, तो यह important step, तो पहले चीज़ आपको करना है, choose your country location, तो monetization पर जाना है, आपकी country को select करना है, यहां पर देगी country जो by default अफगानिस्तान है, तो हम पिदम नीचे की तरफ आना है, और उसको जो वो safe कर रहा है, तो जैसी हम safe करते हैं, तो हमारा जो monetization का जो option, यानि की advertisement हमारे वीडियो पर दिखती है, उसको monetization बोलते है, वो जो enabled हो जाएगा, इस तरीके से मापको बता रहता हूँ, देखिए, फिर से हम जाते हैं, हमारे dashboard की तरफ, और हमारे channels की तरफ हम फिर से जाते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, नीचे की तरफ monetization अप जो enable करने का option दे दिया, यानि कि आप हम जो वो, जानि कि इसके काबिल हो गए, कि ताकि हम जो अपनी वीडियो को वीच पे जो upload करके advertisement डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ यहाँ पर आपको बता रहा है, आपको पहला जो अपना Google Adson को enable करना पलेगा, इसको जो वो चलाने के लिए, तो यहाँ पर पहले आप जैसे कि enable में account पे click करेंगे, तो यह आप ऐसा window देगा, जहाँ पर आप कुछ भी नहीं दिखाएगा, लेकिन वो इसलिए क्योंकि आप आपके चैनल पर कम से कम एक या डो वीडियो तो होना बहुत जरूरी है, तो मैं क्या करता हूँ कि एक वीडियो sample upload कर लेता हूँ, उसके बाद हम फिर से आते हो, enable में account पे click करते, तो आप देख सकते हैं, अभी मैं फिर से आया हूँ, और अब जो मैं इसके ओपर एक video upload कर करते हो sample video, फिर से जो मैं enable पे click करता हूँ, इस तरीके से, और आप देखे कि फिर से मैं यहाँ पे enable में account पे click करोगा, तो यहाँ पे अब मेरे सामने window सामने open होके आ जाएगा, उसका मतलब भी है कि मेरे channel पर उन्होंने एक video verify कर दिया है, अब जो मुझे वो यहाँ पे अब my account पे click कर लेता हूँ, और यहाँ पे window open होके आगया इस तरीके से, यहाँ पे आपको सारे agreements जो YouTube की तरफ से मिलता है, उसको जो आपको tick करना है, और जैसे आप tick कर लेगे, तो नीचे की तरफ आपको I accept करना है, तो जैसे आप accept कर लेगे, तो अब यह पुछेगा किस इस तरीकी के advertisement आप अपने videos पे दिखाना चाहते हैं, तो आपको जो चाहिए हो इससाब साब select कर सकते हैं, और उसको monetize कर सकते हैं, इस तरीके से right में नीचे का option है monetize, तो यह मैंने जो monetize क्लिक कर दे, तो जी हाँ, अब क्या हो गया कि मेरे channel के ओपर जो भी videos होगे, उसके पर आप जो advertisement आना शुरू हो जाएगी, जी हाँ, तो अब जो भी advertisement आती है, उसके जरीए जो मैं पैसे कमा, बिल्कुल भी सकता हो, लेकिन अब आपको जो पैसे कमाना है, तो account के लिए आपको set करना पड़ागे, ताकि वो पैसे आपके account में set हो जाए, तो यह आप देख सक एक नया page कुलता है, Google Adsense का, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, इस page के उपर आपको यह सारे options देता है, आपको sign-in करने बोलेंगा, आपको उसी account से sign-in करना है, जो account से आपने YouTube के उपर जो लोग-in किया, तो मैंने यहाँ पर sign-in कर लिया हूँ, तो sign-in जो आपको automatically कर लेगा website में options दिया है, I don't have a website, मैं इस पर click कर दूँगा, click window open होगा, इसको फिर से आपको कुछ नहीं करना है, पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं, इसको close कर देना है, तो वो क्या करेगा, automatically मैरा channel का URL यहाँ पर set कर लेगा, इस तरी के साब देख सकते हैं, ठीक है, फिर आपको फिर स connection आप दालेंगे, उसको जो गवे एकदम से पराबर सेट करना है, तो यहाँ पर देख सकते हैं, यह तीसरा विंडोव आया है, यहाँ पर आपको ताइम जून सेलेक्ट करना है, यहाँ पर हमारा इंडिया का तथो टाइम जोन आता है, वह है कोलकता का, तो हमें जो कोलकता का time zone यहां पर set करना है तो यहां पर मैं ढून लेता हूं और पोल्कता set कर लेता हूं इस तरीके से account आपको यहां पर set करना है individual या business तो मैंने फिला लिव इंडिवीजिल set किया हूं फिर आपको अपर address दालना है प्रॉपर address दालना है यहां पर मैंने ऐसे दालना हूं कि गूगल की तरफ से आपको card आएगा वह letter आएगा उसके अंदर से आपको नमबर दालने के बाद आपको नीचे submit में application पर click करना है और जैसे आप submit में application पर click करें के तो यह आपको बोलेगा कि और फिर आपको जो submit application करना है तो जैसे आप submit कर लेगे उसके बाद यह क्या करेगा कि आपको जो हो आपके यूटूब account के ओपर automatically redirect कर लेगा इस तरीके से यहां पर open page होगा इसको yes करना है और आपको जो नीचे की तरफ जो हो उससे accept करना है तो यहां पर लिखा है redirecting you back to YouTube अब फिर से आपको जो आपके यूटूब के पेज़ पर लेके जाएगा और वहां पर आपको बोलेगा कि यह एक अफ़ता लगे करने के लिए रिवीव हो जाएगा उसके बाद आपके account में पैसे आना शुरू हो जाएगे मैं आपको बता र आपको जो और आपको जो यहां पर यहां पर बेसिक चीजे में बता जेता कि क्या चीजे लगती है YouTube के account जो set पर देख सकते हैं यहां पर इस वह पासा मिलेगा आपको क्या करना है वीडियो में जयाना है इसके से लिएस आटिंस में जाना है और अउसको आपको जो और और तो इस तरीके से आप उसको on कर लिए जएगा और उसके बाद जो अपने settings को नीचे की तरफ जो वो safe कर लेना है तो जैसे कि आप safe कर लेगे तो आप जैसे कि अभी dashboard पे जाएगे आप वीडियो मेनेजर में जाएगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके जो चैनल के ओपर जो भी आप वीडियो डाल रहे हैं वो जो वो monetize हो गए है और उसके पर advertisement आ जाएगे और आप जो पैसे कमा सकते इस तरीके से आप green tick हो जाएगा अब आपको मैं बता देता हूँ कि अब यह green tick तो हो गया advertisement भी setup हो गया हमारा account भी verified हो गया है तो आप जो पैसे आएगे वो कैसे आएगे पैसे आना तो चालो हो गया लेकिन आपका account अभी तक जो वो set नहीं है तो आपको क्या करना है कि google adsend में जाना है इस तरीके से आप यह लिंक उपर देख सकते हैं आप मैं अपने वीडियो को decision में आपको लिंक देदूगा आपको जाना है तो जैसे आप चैनल open करेंगे आपको बोलेगा आपको account नहीं verify करने कि जभी जरूरत पड़ेगी तो जैसे आपका वी review हो जाएगा त उसी सबसे आप जो अपने चैनल के ओपर जो account set कर सकते हैं और हर महीने आपको जो आपके YouTube की account के पैसे आ जाएगे यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया इसी तरीके से में आपको नए वीडियो देता रहूँगा आपकी help परता रहूँगा अगर आपक जो मैं help ज़रूर करोगा तो till then have a great day and always keep smiling